Hello everyone, Shiv Shakti channel में आप सभी का स्वागत है। ये डिवाइन फेमिनाइन की Currentenergy के ऊपर वीडियो रहेगा, क्योंकि इस टाइम जो डीएफ है अपनी वाइब्रेशन को ये बहुत ज़्यादा हाई कर रखा है, बहुत ज़्यादा एक बैलेंस्ड की एनर्जी में है, ठीक है। और जो डीएफ इस एनर्जी में है उनके लिए मुझे एक सॉन्ग भी चैनल हुआ है, आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देखिएगा, सुनिएगा। बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल सॉन्ग है और ये सॉन्ग सुन के और ज़्यादा आप हाई वाइब्रेशन में चले जाएंगे, क्योंकि जब ये मुझे चैनल हुआ तो मुझे भी गूज बम आ गए। मतलब सेंसेशन वाइब्रेशन इतना हाई लेवल का था, एकदम से करंट का फ्लो होना बॉडी में, ठीक है। तो आप भी सुनिएगा, जो डीएफ हाई वाइब्रेशन में है रियली में, ठीक है, जिसका फोकस dm पे नहीं है, खुद पर है, ठीक है, जिसकी लाइफ में बहुत ज़्यादा अबेंडेंस आ रही है, बाहर की परिस्थिति कैसी भी हो डजेंट मैटर, बाहर कुछ भी चल रहा हो इससे आपको फ़र्क नहीं पड़ रहा है, ठीक है। आपको, अ, बहुत ही ज़्यादा एक पीस वाली एनर्जी फील हो रही है, एक इनर पीस आप फील कर रहे हो, ठीक है। एक्साइटमेंट अचानक से आपको फील हो रही है, आप काम करते करते स्माइल कर रहे हो या कुछ भी नहीं सोच रहे हो, आपके चेहरे पे स्माइल आ रही है, आप मिरर के सामने जा रहे हो, स्माइल कर रहे हो। सेल्फ लव बहुत ज़्यादा आपने इंक्रीज़ कर लिया है, सेल्फ लव की एनर्जी में डीएफ बहुत ज़्यादा आ चुकी है। मतलब जो भी इम्पोर्टेंट है उसकी लाइफ में तो वो खुद है, ठीक है। खुद की वैल्यू करना, खुद की रिस्पेक्ट करना, खुद को टाइम देना, खुद को समझना, ये डीएफ को बहुत अच्छे से आ गया है। पूरी अच्छे से बाउंड्री सेट करना आ गया है। जहाँ वैल्यू नहीं है वहाँ जाना नहीं है, जहाँ रिस्पेक्ट नहीं मिल रही है वहाँ भी नहीं जाना है, ठीक है। बार बार जहाँ चीट मिल रहा है, धोखा मिल रहा है, तो वहाँ भी हमको गलत स्टेप बार बार नहीं लेना है। ये डीएफ को आ चुका है, ठीक है। अपनी मिस्टेक्स को अब वो नहीं दोहरा रही है कि जब पता है ये पर्सन मुझे धोखा दे रहा है तो अब इस रिलेशनशिप में मुझे नहीं जाना है तो नहीं जाना है, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा चेंज आ गया है डीएफ के अंदर, बहुत ही ज़्यादा मैनिफेस्टेशन की पावर बढ़ गई है, बहुत ही ज़्यादा आपको लोग नोटिस कर रहे हैं, आपकी वाइब्रेशन को समझ रहे हैं और dm भी बहुत दूर से ही आपको देख रहे हैं, आपको फील कर रहे हैं, आपकी पॉजिटिविटी को फील कर रहे हैं। उनका ऑब्जर्वेशन दूर से ही आप पर है, दूर से ही नज़र रख रहे हैं, चाहे वो कहीं से भी आपके बारे में लोगों से पूछ रहे हों।
बात कर रहे हो, चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे वो आपके फ्रेंड सर्कल में ही किसी से आपके बारे में पूछ रहे हैं, चाहे वो फैमिली मेंबर से ही पूछ रहे हैं, अगर आप अपने dm से ही मैरिड हैं या वो कहीं ना कहीं कनेक्ट हैं आपकी फैमिली से या आपके फ्रेंड सर्कल से, ठीक है। तो जब डीएफ बैलेंस हो जाती है ना, healing हो जाती है कंप्लीट आपकी, आप अपने यूनियन की तरफ बढ़ रहे होते हो, आपका खुद से यूनियन हो जाता है, मतलब इतना ज़्यादा सेल्फ लव आ जाता है डीएफ के अंदर। जहाँ डीएफ स्टार्ट करती है अपनी जर्नी तो वहाँ पे एक लैक ऑफ सेल्फ लव की एनर्जी होती है, सेल्फ लव की बहुत कमी होती है डीएफ के अंदर। बट जैसे जैसे आगे बढ़ती है, healing करती है, ठीक है, आपके अंदर सेल्फ लव इतना आ जाता है कि आप औरों से भी लव अट्रैक्ट करते हैं, लव को खींचते हैं, ठीक है। लव वाली एनर्जी आपकी तरफ अट्रैक्ट होने लगती है, ठीक है। अट्रैक्ट लाइक अट्रैक्ट, आप जो होंगे, जैसा सोचेंगे वही चीज़ आपकी तरफ अट्रैक्ट होती है। तो आपका तो ऑरा जो है दिन पे दिन निखर रहा है, आप पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट कर रहे हैं, हैप्पीनेस को अट्रैक्ट कर रहे हैं, पीस को अट्रैक्ट कर रहे हैं। आप जो भी अपना क्रिएटिविटी कर रहे हैं उसमें आपको बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस मिल रही है, ठीक है। आप जॉब जो भी कर रहे हैं, करियर में आप जहाँ भी आगे बढ़ रहे हैं वहाँ आपको एक स्टेबिलिटी फील हो रही है, मतलब आपको लग रहा है कि हाँ आपको यहाँ से बेनिफिट ही मिलना है। कॉन्फिडेंस काफ़ी आ चुका है डीएफ के अंदर, ठीक है। तो डीएफ के लिए जो इम्पोर्टेंट होता है थ्री डी की मनी इतना इम्पोर्टेंट नहीं होता है, रिलेशनशिप इम्पोर्टेंट नहीं होता, उसका डिवाइन से कनेक्शन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है और वो हमेशा बनाए रखती है डिवाइन से, ठीक है। डिवाइन के बहुत ज़्यादा करीब होते हैं twinflames, बट ये कनेक्शन को आप तभी समझ पाते हैं जब आपकी वाइब्रेशन हाई होने लगती है, आपका ऑरा बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव होने लगता है। ऑरा का अट्रैक्ट होना मतलब यूनियन तो है ही, बट आपका जो इनर वर्क होता है, जो healing होती है, उसका असर आपके ऑरा में बहुत ज़्यादा दिखने लगता है और ये आप भी नोटिस करते हैं, ठीक है। बाहर जो आसपास के लोग हैं वो तो नोटिस करते हैं, आप अपने आप में खुद नोटिस करते हैं, फील करते हैं कि हाँ मेरे अंदर चेंज आ रहा है, मैंने बहुत अच्छा वर्क किया है, आपकी healing आप पे वर्क कर रही होती है, आपको खुद पता चल जाता है। ये चीज़ एक दिन में नहीं होती है, ये भी मैं आपको बता दूं। जो डीएफ अभी थोड़ा सा जर्नी में पीछे हैं और वो सोच रही हैं मेरे अंदर चेंज नहीं आया है, नहीं, ये चेंज एकदम आपके अंदर नहीं आएगा, धीरे धीरे ही आपके अंदर चेंज आएगा, ठीक है। तो जो डीएफ अभी अभी अवेकनिंग में आई हैं, healing नहीं कंप्लीट हुई है, इनर वर्क कंप्लीट नहीं हुआ है, तो उनसे ये रेजोनेट नहीं होगा, तो आप इसको जज भी नहीं करें, बट जो डीएफ काफ़ी टाइम से इनर वर्क कर रही हैं और जो मैंने अभी जो बता रही हूँ, इनर वर्क आपका चाहे छः महीने से चल रहा है, एक साल से चल रहा है, चार साल से चल रहा है, इससे मतलब नहीं, जो एनर्जी है अगर ये आपसे रेजोनेट हो रही है अभी तो हंड्रेड परसेंट ये सॉन्ग आपके लिए ही चैनल हुआ है और आपके dm भी आपको कहीं ना कहीं से स्टॉक कर रहे हैं, ठीक है। आपकी पॉजिटिविटी उनको बहुत ही ज़्यादा अंदर से फील हो रही है, ठीक है। फिजिकल बॉडी से मतलब नहीं है, आप नो कांटेक्ट में हो, सेपरेशन में हो, ये मायने नहीं रखता है, ठीक है। जैसे जैसे आपकी इनर healing हो जाती है, आपकी सोल के जो वुंड्स हैं रिलीज़ हो जाते हैं, हील हो जाते हैं, तो उधर जो आपकी सोल का पार्ट है, आपके dm है, वो भी आपकी ही सोल हैं। अगर सेम ब्लॉकेज होंगे, इशू होंगे, तो वो जब हील हो जाते हैं तो उनको भी कुछ ना कुछ रियलाइजेशन होता है, साइन मिलते हैं और उनको वो डिकोड नहीं कर पाते हैं, पर तब भी उनको बार बार दिए जाते हैं। बहुत से dm इतने हाईली स्पिरिचुअल होते हैं, उन्हें ये कनेक्शन खुद पता चलता है, खुद वो डीएफ को भी आकर बताते हैं, ठीक है। तो कुछ केसेस में ऐसा भी होता है और ये टाइम आपका यूनियन का तो चल ही रहा है, तो हो सकता है dm आपसे मिले भी आकर, आपकी कोई उनसे आ, मीटिंग हो जाए, आपको मिलने बुला लें, ठीक है। और ये जो आपकी कम्युनिकेशन होगा या जो भी आपका मीटिंग होगा, ये बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी लेकर आएगा आपके रिलेशनशिप में, ठीक है। तो ये जो डीएफ है बहुत ज़्यादा हाई वाइब्रेशन में आ चुकी है, बहुत अच्छे से सब कुछ आ गया है आपको, कैसे प्रोटेक्ट करना है, कैसे सामने वाले को डील करना है, कहाँ मुझे बैठना है, कहाँ नहीं बैठना है, कहाँ हाँ बोलना है, कहाँ ना बोलना है, ठीक है, कैसे चीज़ों को संभालना है। जो अभी बहुत ज़्यादा वीक थी डीएफ, इमोशनली वीक थी, रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले पाती थी खुद की, दूसरों की, दूसरों पे डिपेंड रहती थी मनी को लेकर या शादी को लेकर, एक लव की नीड रहती थी, मुझे बस शादी चाहिए, ठीक है, मुझे कोई ऐसा पार्टनर मिले जो सिर्फ मेरी तारीफ़ करे और मुझे बहुत ज़्यादा पैम्पर करे, ठीक है, मेरा ध्यान रखे, खुद का ध्यान खुद नहीं रखना है डीएफ को, दूसरा रखे। इस एनर्जी से डीएफ बहुत आगे आ चुकी है। हार्ट चक्रा डीएफ का बैलेंस हो चुका है, unconditional love, self love, forgiveness, ठीक है, एक आपके अंदर एक एक्साइटमेंट की एनर्जी, एक पीस वाली एनर्जी दौड़ रही है, जो मुझे एनर्जी पिक हो रही है। बहुत ही ज़्यादा कलेक्टिव में डीएफ हैप्पी है, ठीक है, जैसा भी है उसने एक्सेप्ट कर लिया है, जैसे भी dm है उसको भी एक्सेप्ट कर लिया है, फैमिली जैसी है वो भी एक्सेप्ट कर लिया है, वो कुछ जैसी है, उसका फिजिकल अपीयरेंस जैसा है उसको भी एक्सेप्ट कर लिया है। तो ये सब चीज़ें बताती है, एक्सेप्टेंस की एनर्जी जब आपके अंदर आ जाती है तो आपका हार्ट चक्रा कहीं ना कहीं बैलेंस होने लगता है, ठीक है। आप जज नहीं करते हो, ब्लेम नहीं करते हो लोगों को, आपकी जैसी भी कंडीशन है, आपकी फैमिली की जैसे भी कंडीशन है, आपके पेरेंट्स जैसे भी हैं, सब कुछ आप एक्सेप्ट कर लेते हो। समझ जाओ आपका हार्ट चक्रा कहीं ना कहीं बैलेंस हो चुका है।
ठीक है, तो ये एनर्जी अगर डीएफ आपके अंदर आ चुकी है, एक्सेप्टेंस की एनर्जी, फॉरगिवनेस की एनर्जी, अनकंडीशनल लव की एनर्जी, सेल्फ लव की एनर्जी, ठीक है, नो हेट नो जेलसी, किसी भी, ना ही खुद से, ना ही किसी और गर्ल्स से, ना ही dm की वाइफ से, ना ही किसी से भी नहीं। तो आप समझ जाओ आपके अपर चक्रास भी अब बैलेंस हो रहे हैं, आपकी वॉइस में बहुत ज़्यादा पोलाइटनेस आ रही है, आप लोगों से बहुत ही अच्छे से बात कर रहे हो, खुश हो लाइफ में आप, जो भी ईश्वर ने दिया है आप उसके लिए ग्रैटिट्यूड पे कर रहे हो। एक ग्रैटिट्यूड की जब एनर्जी आ जाती है तो ये भी बताता है कि आपका हार्ट चक्रा कहीं ना ओपन है और बैलेंस है, ठीक है। आपका डिवाइन से कनेक्शन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो चुका है। अब आप डिवाइन को भी जज नहीं करते हो, ब्लेम नहीं करते हो कि ईश्वर आपने मुझे कैसा बनाया है, कैसी फैमिली दी है, twinflame जर्नी क्यों दी है, इतना पेन मुझे क्यों दिया है, मैं ही क्यों ये सब कुछ झेलूं, बर्दाश्त करूं। नहीं, कुछ भी नहीं, कोई क्वेश्चन नहीं माइंड में, सिर्फ और सिर्फ ग्रैटिट्यूड एंड लव, ठीक है। तो जो डीएफ इस एनर्जी में है, आप लोग बहुत सही पाथ पे जा रहे हो और आपका यूनियन आपका डिवाइन से हो चुका है, आपका खुद से हो चुका है। सो, आप लोगों के लिए बधाई। और ये सॉन्ग भी सुनिएगा जो आपके लिए चैनल हुआ है। नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।